हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? तो जी दिन आज बृहस्पतिवार का तारीख है छः अक्टूबर और दोपहर का जो है वो टाइम हो गया है। अभी जो है दोपहर के बज गए हैं दो और वरुण जो है स्कूल से आने वाला और हिमांक जो है वो स्कूल से आ चुका है। मैं दोनों बच्चों के लिए जो है वो ब्रेड टोस्ट जो है वो बना रही हूँ और ये बना के फिर मैं जाऊँगी वरुण को लेने के लिए। तब तक जो ये है कि टाइम हो जाएगा कि वरुण को लाना है। और बस अभी तक तो है मैं आज मैं सच बताऊँ आज मैं नहाई भी नहीं हूँ अभी तक, क्योंकि जो है दिवाली की हल्की फुल्की जो है मैंने सोचा था मैं क्लीनिंग जो है वो मैं कर लेती हूँ, लेकिन आज जो है सारा मूड वैसा ही जो है वो ख़राब हो गया। जैसे लास्ट vlog में मैंने मेरे हिमांक वाले चैनल पे जो vlog गया था उसमें मैंने बताया भी था, पता नहीं वो जो जो बच्चों वाला रूम है ना उस बेड पे गलती किसकी अभी मुझे नहीं पता किसकी गलती की सज़ा मैं, मैं भुगत रही हूँ, गलती कोई और भुगते कोई और, तो वही जो है वो हो रहा है। पता नहीं वहाँ पे किसी ने कुछ रख दिया, वहाँ पे जो है वो आ, कुछ गिरा दिया खाने का, कुछ पार्टिकल गिरा, क्या हुआ है, और वहाँ पर जो है वो आ गए हैं और काफ़ी सारी भूरे वाली जो है चींटियाँ वो आ गई थी। तो फिर जो है मैंने सारा बेड वेड सारी चीज़ें अच्छे से क्लीन करी, दूसरी बेडशीट वगैरह वो जी वो बिछाई और उसके बिछाने के बाद जो है जो तय बनाने वाले कपड़े थे उससे पहले उनकी तय बनाई थी और उनमें एक आधे कपड़े में जो भी चींटी थी मैंने निकाल दी थी और तय बना के रख दी। काम वाम मैंने जो है वो ख़त्म किया ना, तो उसके बाद मुझे लगा कि अभी मैं इनके ना अलमारी में जो है वो लगा देती हूँ। जैसे ही अलमारी में लगाने लगी तो मैं देखा कि यहाँ तो चींटियों की जो है वो लाइन जो है वो लगी हुई है। तो मैंने क्या सारे जो है वो कपड़े उठाए और उठाकर जो है सारे के सारे कपड़े जो है मैंने बाहर धूप में ना टब में डाल दिए। जो मतलब सारी मेहनत जो है वो ख़राब हो गई, मतलब काफ़ी टाइम जो है कम से कम आधा घंटा कपड़ों की तह बनाने में लगा और फिर जो है यू के यू उठा के मुझे बाहर धूप में टब में यू के यू डालने पड़े। मतलब सारी की सारी मेहनत जो है वो ख़राब हो गई थी मेरी। और फिर वहाँ भी मैंने गद्दा वद्दा सारा झाड़ा, सारी चीज़ें करी। और ये बर्तन भी अभी जो मतलब ये मान के चले ना तो ये सुबह के ना ये दोपहर के हैं, कुछ इस तरह के जो है ये बर्तन हैं अभी। और बर्तन वगैरह साफ़ करूँगी, किचन की क्लीनिंग वगैरह अच्छे से करूँगी। और वरुण जो है वो आ गया था, वरुण ने भी टोस्ट वगैरह जो है वो खा लिया था। काफ़ी सारे जो है वो बर्तन हो गए हैं क्योंकि खाना जो है वो लेट ही बनाया था मैंने, सुबह बच्चों का ब्रेकफास्ट जो है बना दिया था। और यहाँ पतीले में जो है मैंने एक वो गर्म पानी होने के लिए रखा था, उसमें उसमें डाल दिया स्टील वाली छलनी। क्या होता है ना, रोज़ रोज़ दूध लेते हैं तो उसमें दूध का चारों तरफ का ना कुछ जम जाता है, तो मैं क्या करती हूँ कि गर्म पानी में स्टील वाली छलनी को डिप कर देती हूँ और जब बाद में जो इसको अच्छे से जो है वो क्लीन कर देती हूँ तो सारा का सारा जो जो कुछ भी कचरा वगैरह होता है ना वो सारा निकल जाता है। तो जी बस अभी जो है ये साफ़ करके फिर चलती हूँ रूम में। सबसे पहले तो बच्चों की आप अलमारी देख लो, ये जो हाल जो बच्चों ने नहीं किया है। तीन दिन पहले जो मैंने कपड़ों की तह बनाई थी ना तो रात को बहुत ज़्यादा लेट हो गया था और मुझे बुखार भी था तो ये उस सारे के सारे कपड़े उठा के हिमांग के पापा ने देखा नहीं कि ये मेरे हैं, बच्चों के हैं, वरुण के या हिमांग के, सब के जो उठा के यहाँ अलमारी में जो है वो रख दिए थे। तो ये देखो सबके कपड़े जो है वो निकल रहे हैं। तो अभी सबसे पहले जो है ये सबके कपड़े जो है वो अलग अलग जो मैं करूँगी, मेरे भी निकालूंगी, हिमांग की पजामियाँ वगैरह, टी शर्ट वगैरह, और कुछ हिमांग थोड़ा बहुत वरुण जो भी कर देता है, पैंट की जगह टी शर्ट रखा हुआ है, टी शर्ट की जगह पैंट रखा हुआ है, तो वो सारा मैंने जो है अब इसको डी क्लटर जो है वो कर दिया है। अभी चलते हैं दूसरे रूम में, और यहाँ से मैंने सारा सब कुछ उठा दिया है, बिल्कुल सारा सब कुछ बाहर जो है वो डाल दिया है। अ, सारे कपड़े टब में डाल दिए, यहाँ से कंबल वगैरह तकिया हर एक चीज़ जो है उठा दिया। और यहाँ समझ नहीं आ रहा था कहाँ से जो है वो चींटी आई, मैंने एक एक चीज़ जो है वो चेक किया, मैंने बेड भी अच्छे से उठा कर देखा, अच्छे से सरका कर जो है वो देखा, अंदर से भी चेक किया, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि चींटी कहाँ से आई। सुबह बेड अ, हटा के झाड़ू भी जो है वो लगा था, लेकिन फिर जो मैंने सोचा कि अभी तो इसने इसको ऐसे ही जो है वो छोड़ देती हूँ। और ये फिर मैं चली गई थी नहा धोकर हिमांग को लेकर उसकी थेरेपी कराने के लिए, और अभी आ गई हूँ मैं वापस। करीबन टाइम हो गया है शाम के जो है अ, पौने छः, छः का जो है वो टाइम हो गया है। यहाँ पर कुछ सामान में मैंने धूप भी लगाई थी, और आज बालकनी का आप हाल देख सकते हो, सुबह सुबह हल्की फुल्की क्लीनिंग में लगी थी और फिर ये सब हो गया। तो आज बालकनी भी बिल्कुल साफ़ नहीं हुई है, बहुत गंदी जो है वो लग रही है, और इतना सारा सामान भी जो है वो फैला हुआ है। तो बस, और ये सामने आप ना, अ, वाइट बेस पे ये देख रहे हो ना फ्लावर वाला, ये नए सूट का जो है वो दुपट्टा है, जो सूट मैंने जो है वो सिलने के लिए दिया है। अभी आप ये देखिए, ये जितने भी स-, कपड़े हैं ना टब में, सारे के सारे कपड़ों की मैंने तय बना के रखी हुई है। अब मैं क्या कर, वैसे तो आज थर्सडे है, थर्सडे के दिन कपड़े वगैरह हम लोग धोते नहीं है, बहुत मजबूरी हो जाती है। तो जैसे मान लो बच्चों के स्कूल की ड्रेसेस वगैरह होती है तो बेशक, अदरवाइज़ धोते तो नहीं है हम लोग। और आज फिर मेरी मजबूरी थी, क्या करती, इतने सारे कपड़ों में, अ, भूरे वाली जो चींटियाँ होती ना वो जो है वो घुस गई थी। तो एक एक कपड़ा मैंने बिल्कुल एक एक कपड़ा उठाया है और एक एक कपड़े को अच्छे से निचोड़ निचोड़ के जो है, अ, वो मैंने, अ, जो है वापस फिर से ड्राई करा है। सर्फ में से नहीं निकाला, सिर्फ सिंपल पानी में से जो है वो निकाला है। हर तीसरे चौथे कपड़े के बाद मैंने पानी बदला कि पता चल जाए, अ, मतलब कुछ ना लिमिटेड कपड़ों में ज़्यादा चींटियाँ थी, एक आधे कपड़े में तो एक दो एक दो थी, ज़्यादा नहीं थी। तो इसको भी सारे काम को निपटाने में अब ये देखो, वैसे तो आप लग दिख रहा होगा आपकी कि, अ, मतलब टब में थोड़े से कपड़े लग रहे होंगे, लेकिन ये तय एक एक करके खुलेगी ना तब बहुत सारे स्लॉट जो है वो हो गए थे, अ, करीबन चार पांच जो है वो स्लॉट जो हो गए थे। दिखने में कम है क्योंकि इनकी तय बनी हुई ना इसीलिए। और एक एक चीज़ को मैंने बिल्कुल मतलब ऐसे ऐसे बारीकी से खोल खोल के खोल खोल के वापस धोया है, फिर उनको वापस जो सुखाया है। अभी इनको मैं सुखा दूंगी और सुबह भी अच्छी खासी धूप लगाऊंगी, ऐसा ना हो गलती से कोई छोटी मोटी चींटी भी जो ना रह ना रह जाए। फिर क्या होता है ना, एक चींटी को देखकर सूंघते सूंघते बहुत सारी चींटियां जो है वो आ जाती हैं। एक एक चीज़ को मैंने कपड़ा सुखाया है, तब भी मैंने इसको ना बहुत ही अच्छे से झाड़ झाड़ के बहुत अच्छे से देख देख के कोई चींटी वीटी तो नहीं है, जब मैंने जो एक एक चीज़ को मैंने सुखाया है बहुत ध्यान से जो है।
और ये कंबल वगैरह पे तो मैंने दोपहर को जैसे धूप वगैरह लगा दी थी, इन पर धूप लगाने का कोई फ़ायदा नहीं था, तो मैंने सोचा कि अभी सबसे पहले इसको सादे पानी में से निकाल देती हूँ और उसके बाद जो है फिर सारी रात ये सूखते रहेंगे और उसके बाद सुबह जब धूप निकलेगी ना, अच्छी खासी धूप, कड़क धूप में भी ये इनको मैं सुखाऊंगी। मतलब एक जो होता है ना वहम जो है वो दिमाग में जो हो जाता है, क्योंकि ये है ना कि कोई चींटी रहे ना, बस ये था। और वरुण और हिमांक जो है वो खेल रहे हैं गली में नीचे, और हिमांक के पापा भी जो है वो आ गए थे ड्यूटी से। एक एक करके एक एक करके मतलब झाड़ झाड़ के चेक करी थी। और इस पैंट में भी मतलब दो तीन पैंट्स में तो बहुत ज़्यादा, पजामी में पैंट में बहुत ज़्यादा जो है चींटियाँ हो गई थी। तो बस अभी ये देखिए कितने सारी जो है इस और टी इस टी शर्ट में ना वाइट में तो बहुत ज़्यादा चींटियाँ थी। और ये देखो हिमांक आ गया है नीचे से शिकायत करने के लिए कि उस बच्चे ने वो सब किया, मतलब ऐसे ही बच्चे शिकायत जो एक दूसरे की जो है वो लगा रहे थे। मैं चेक कर रही थी कि क्या हुआ है, तो फिर ऐसे ही। और बस अभी ये थोड़े से कपड़े और बाकी हैं, एक स्लॉट धो के मैंने सुखा दिया है, दूसरा धुल रहा है, तीसरे के मैंने पानी भिगो दिया और ये चौथे स्लॉट के जो है वो कपड़े हैं। इनको भी मैं एक एक करके जो है मेरी नाइट ड्रेसेस वगैरह थी और भी काफ़ी सारे बच्चों की टी शर्ट्स थी, बच्चों की नाइट ड्रेस थी, तो एक एक जो जो है कपड़े को मैंने बहुत अच्छे से चेक किया है। और ये देखिए कितनी मेहनत जो है वो मेरी बढ़ गई है। आप मतलब ये गलती किसी और की, भुगते कोई और, मतलब वो वाली चीज़ जो है वो हो गई थी। अभी भी बच्चे जो है नीचे खेल रहे हैं, तो अब ये मान के चलिए नीचे बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी में खेलते तो ऊपर आके अभी तुरंत जैसे मैं करूँगी ना उनको आवाज़ लगाऊंगी, साथ साथ में उनको नहला दूंगी, अदरवाइज़ वो बाद में आएंगे तो क्या मैं काम लग गई तो फिर बीच में काम नहीं छोड़ा जाता है। तो अभी लगे हाथ उनको भी नीचे से बुला के उनको नहला दूंगी दोनों को, क्योंकि मिट्टी में जो है वो खेल रहे हैं और मिट्टी में खेल के आने के बाद वैसे ही इतना मतलब घमौरिया वगैरह जो वो हो जाता है। और यहाँ पे भी वही होता है ना कि मैं चेक कर रही थी एक एक चीज़ को, कहीं कोई चीटी वीटी तो जो है वो नहीं है। वैसे तो अभी मैंने बहुत अच्छे से इनको ना जो क्लीन कर दिया है, लेकिन आ, आ, फिर भी वही होता है ना कि एक एक चीज़ को मैं <laughs> चेक कर रही थी और निकली तो नहीं, और पर फिर भी मैं कल अच्छे से जो है वो धूप लगा दूंगी और धूप लगाने के बाद जो है बाद में इनकी जो है वो तय बना वगैरह जो है वो बनाऊंगी। काम तो मेरा काफ़ी जो है वो बढ़ गया था, लेकिन फिर भी ठीक था, लेकिन कि एक एक चीज़ को मैंने झाड़ दिया है। अच्छा, कमेंट भी आया था कि आप लोग अपने गद्दे को धूप नहीं लगाते हो क्या? तो जी धूप भी लगाते हैं, सारे काम होते हैं, लेकिन गद्दे इतनी हैवी होते हैं। पिछली बार तो एक बार तो मैंने शेयर भी किया हुआ है, लेकिन बार बार क्या होता है ना कि शेयर नहीं कर पाती हूँ। कई बार सिचुएशन ऐसी हो जाती है, बहुत हैवी गद्दे होते हैं और कई बार क्या होता है मान लो बच्चे घर पे हैं तो नहीं करने देते हैं, तो मैं उनको फ़ोन वगैरह दे देती हूँ ताकि मैं अकेले जो है वो काम अच्छे से कर पाऊँ, इसलिए फिर वो क्लिप जो है वो शूट नहीं हो पाती है।
बस यही है। और इसमें भी आप ये मान के चलिए मेरा इतना टाइम वेस्ट हुआ है बहुत ज़्यादा, अदरवाइज़ इतने टाइम में मैं सब्ज़ी वगैरह बना लेती। थोड़े बहुत अभी शाम के चाय वगैरह के बर्तन हैं वो भी साफ़ हो जाते और एक दो छोटा मोटा काम जो है वो भी हो जाता। बस अभी तो क्या हो गया है, सारे चीज़ स्लॉट्स वगैरह सारे हो गए हैं। चीज़ चुन्नी को भी जो दुपट्टा है मेरा इसको भी डिप करूँगी मैं और व्लॉग एंड करूँगी अभी यहीं पे। क्यों मिलते हैं अभी नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then bye bye. जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है प्लीज़ लाइक कर देना, रिक्वेस्ट है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे vlogs की नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर आ जाए, मेरे सारे vlogs जो है वो देख पाओ। Till then bye bye and thank you so much. और मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ रोज़ ना vlog ना जाए तो कम से कम दो तीन दिन, चार दिन में जो है vlog जो है टाइम से मैं डाल पाऊँ। चलिए bye bye, thank you so.